हाय एवरीवन, आज का हमारा टॉपिक है factorisation. चलिए आप ये बताइए मुझे कि अगर मैं आपको एक नंबर दूं, जैसे टेन मैंने एक नंबर दिया और मैंने कहा कि ये टेन के फैक्टर्स बताइए, टेन के क्या-क्या फैक्टर्स हैं, तो आपका क्या जवाब होगा? What are the factors of ten? Ten के factors, yes, factors of ten are, आप कह सकते हैं वन, टू, फाइव एंड टेन। अब ये फैक्टर्स, फैक्टर्स का मतलब क्या है? ऐसे नंबर जिनके मल्टीपल्स में ये टेन आएगा या जिनके टेबल में हम कह सकते हैं टेन आए, जैसे वन टेन ज़ा टेन, टू फाइव ज़ा टेन, फाइव टू ज़ा टेन एंड टेन वन ज़ा टेन। सो ये सारे नंबर्स जो हैं वन टू फाइव टेन, ये सारे के सारे टेन के फैक्टर्स हो गए। अब factorisation क्या होता है? तो factorisation ये एक प्रोसेस है जिससे हम ये टेन को इनके फैक्टर्स के प्रोडक्ट के फॉर्म में लिख सकते हैं। तो यहाँ पर टेन को हम लिख सकते हैं वन इंटू टेन, या फिर हम लिख सकते हैं टेन को टू इंटू फाइव। क्या कोई और तरीका है इनको इस तरह से दो नंबर्स के प्रोडक्ट के फॉर्म में लिखने का? तो यहाँ पर क्योंकि ये चार फैक्टर्स हैं टेन के और इस तरह से ही हम इनको अरेंज कर सकते हैं, तो यहाँ पर हम कहते हैं कि ten can be written as one into ten और टू इंटू फाइव। तो ये जो मैंने प्रोसेस किया, ये इसे ही हम क्या कहेंगे? Factorisation. अब यहाँ पर ये चैप्टर में हम इस तरह से नंबर्स के फैक्टर्स नहीं फाइंड आउट करने वाले हैं या नंबर्स को फैक्टराइज नहीं करने वाले हैं। यहाँ पर हम बेसिकली पोलिनोमियल को फैक्टराइज करेंगे। आप लोगों ने पढ़ा हुआ है मोनोमियल, बाइनोमियल, ट्राइनोमियल, राइट? तो इसी तरह से हम उन्हें फैक्टराइज करेंगे। तो चलिए देखते हैं कैसे फैक्टराइज करें। ठीक है, फैक्टराइज करने के पहले मैं यहाँ पर आपको एक एग्जाम्पल लूँ कि कैसे हम आ, दो चीज़ों को मल्टीप्लाई करते हैं। जैसे एक मोनोमियल को किसी बाइनोमियल से मल्टीप्लाई करना है। अगर मैंने x को मल्टीप्लाई किया थ्री एक्स प्लस टू से, तो मुझे रिजल्ट क्या मिलेगा? मुझे रिजल्ट मिलेगा थ्री एक्स स्क्वायर plus two x. क्या किया यहाँ पर हमने? X को थ्री एक्स से मल्टीप्लाई किया और x को टू से मल्टीप्लाई किया। तो x को थ्री एक्स से मल्टीप्लाई किया तो ये थ्री एक्स स्क्वायर, ओके, और x को टू से मल्टीप्लाई किया तो ये हो गया आपका two x. So three x square plus two x ये आपका एक बाइनोमियल एक्सप्रेशन है। और अगर इसे फैक्टराइज करने के लिए कहा जाए तो इसे हमें इस तरह से दो अलग-अलग फैक्टर्स में कन्वर्ट करना होगा। तो यहाँ पर आप देखिए कैसे कर सकते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे three x square plus two x, यहाँ पर हम x को अगर कॉमन ले लें तो x को कॉमन ले लें तो थ्री एक्स स्क्वायर से आपने x को कॉमन लिया तो आपका यहाँ पर थ्री एक्स रह जाएगा। कॉमन लिया मतलब कि आपने वो फैक्टर अलग कर दिया। ऐसे ही यहाँ से x को अगर अलग किया तो आपका सिर्फ टू रह जाएगा। तो अगर मैंने आपको कहा होता कि भाई three x square plus two x है, इसे फैक्टराइज करना है, तो यहाँ पर x हम कॉमन ले सकते हैं और आपका यहाँ पर थ्री एक्स प्लस टू, ये आपका हो गया फैक्टराइजेशन। तो ये जो तरीका हम लोगों ने देखा फैक्टराइज करने का, इसे हम कहते हैं factorization by taking out common factor. अब चलिए यहाँ पर कुछ प्रॉब्लम्स को हम सॉल्व करें यूजिंग this method. तो पहला प्रॉब्लम जो आपके सामने है वो है fifteen x square plus five. अगर कोई फैक्टर यहाँ पर कॉमन है तो वो कॉमन फैक्टर आप बाहर निकालेंगे। तो fifteen x square plus five क्या लगता है आपको कॉमन इसमें? If you see यहाँ पर फिफ्टीन में फाइव और ये फाइव, तो फाइव यहाँ पर आप कॉमन निकाल सकते हैं। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि वेरिएबल ही कॉमन होगा। तो फाइव कॉमन निकाला तो fifteen x square will become three x, okay, three x square. Now आप में से कुछ बच्चों को अभी भी प्रॉब्लम होगा कि भाई फाइव कॉमन निकाला तो थ्री एक्स स्क्वायर कैसे बच रहा है। तो यहाँ पर आप माइंड में जो कैलकुलेशन करेंगे वो ये होगा फिफ्टीन एक्स स्क्वायर, इसे आप फाइव से डिवाइड कर दीजिए तो क्या मिलेगा आपको, थ्री मिलेगा। सो थ्री एक्स स्क्वायर, अगर आप फाइव कॉमन निकाल रहे हैं तो फाइव से डिवाइड करके देखिए क्या बचता है वो। ब्रैकेट ओपन करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे तो five into three will become fifteen, fifteen x square. So it is three x square plus one, ये यहाँ पर हो गया। ऐसे ही ये सेकेंड एग्जाम्पल लेते हैं। सेकेंड एग्जाम्पल आप खुद कर सकते हैं, तो आप ट्राई कीजिए।
A cube minus a square plus a क्या कॉमन होगा? You can take a common you see यहाँ पर भी ए है, यहाँ पर भी ए है, यहाँ पर भी ए है। So if you take a common अगर आप ए कॉमन लेते हैं तो यहाँ पर आपके पास ए स्क्वायर यहाँ पर आपके पास ए और यहाँ पर आपके पास वन बचेगा। ओके तो ए क्यूब की जगह पर a square minus a square की जगह पर ए और प्लस ए की जगह पर वन। ओके जब आपने ए कॉमन ले लिया तो यहाँ पर वन कैसे? आप बोलेंगे यहाँ पर तो ज़ीरो है। नहीं ए कॉमन लिया तो ये जो टर्म है, ये वन इंटू ए कंसिडर किया जा सकता है। एंड ए को कॉमन ले रहे हैं आप मतलब ए को ए से डिवाइड कर रहे हैं तो डिवाइड करेंगे तो ज़ीरो थोड़ी ना आएगा। क्या आएगा? वन आएगा। तो इसलिए यहाँ पर प्लस वन हमने कॉमन रखा है। चलिए ये तीसरा क्वेश्चन। यहाँ पर क्या कॉमन आप निकाल सकते हैं? देखिए, पहले तो ये टू और ये जो फोर है, यहाँ पर आपने टू को कॉमन निकाल लिया, ठीक है? और कुछ कॉमन? यहाँ पर x power five है, यहाँ पर x cube है तो x cube आप कॉमन निकाल सकते हैं और बी स्क्वायर कॉमन निकाल सकते हैं। अब यहाँ पर टू आपने कॉमन निकाला है तो वहाँ पर वन रह जाएगा। एक्स क्यूब कॉमन निकाला है और बी स्क्वायर कॉमन निकाला है तो ये पूरा का पूरा टर्म आपने कॉमन निकाल लिया तो यहाँ पर क्या बचेगा? वन बचेगा। Minus two x power five की जगह यहाँ पर एक्स स्क्वायर बचा और बी पावर फोर की जगह बी स्क्वायर बचा। राइट? फोर्थ, आप वीडियो को पॉज करके ये फोर्थ प्रॉब्लम खुद ट्राई कीजिए। Three x power five y minus twenty seven x power four y square twelve x cube y cube. तो चलिए, अगर आपने ट्राई कर लिया है तो एक बार देखते हैं कि आपको सही आंसर आया या नहीं। थ्री कॉमन निकाला आपने, क्योंकि थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन एंड थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व। ठीक है, फिर ये एक्स पावर फाइव है, यहाँ पर एक्स पावर फोर है, यहाँ पर एक्स पावर थ्री है। सो एक्स क्यूब हम कॉमन निकालेंगे और इसी तरह से वाई कॉमन निकालेंगे। In y y square y cube y common है। तो अब यहाँ पर क्या रह जाता है, एक्स पावर फाइव से एक्स क्यूब कॉमन निकालने के बाद यहाँ पर एक्स स्क्वायर रह जाता है। मल्टीप्लिकेशन में पावर ऐड होते हैं तो जब आपने एक्स क्यूब कॉमन निकाला है तो फाइव माइनस थ्री करके आप देखेंगे आपको जो टर्म मिलेगा वो यहाँ पर लिखा आपने। इसी तरह से माइनस यहाँ पर थ्री नाइन ज़ा तो नाइन, एक्स क्यूब निकाला हुआ है तो ये एक्स बचा, वाई निकाला है तो सिर्फ यहाँ पर एक वाई बचेगा और लास्ट में प्लस थ्री फोर ज़ा एक्स क्यूब आपने निकाल लिया और वाई निकाला है तो वाई निकाला है तो ये वाई स्क्वायर टर्म। सो ये इस तरह से आपने फैक्टराइज कर लिया।
अब चलिए यहाँ पर fifth problem fifth problem twelve six और थ्री क्या कॉमन निकाल सकते हैं? यस थ्री कॉमन निकाल सकते हैं। Simply you can see that कि ए बी सी भी कॉमन निकल जाएगा। तो यहाँ पर आपके पास फोर बचा, यहाँ पर टू ए बी सी बचा और यहाँ पर सिर्फ आपके पास A square B square C square बचेगा। सिक्स प्रॉब्लम में यहाँ पर आप क्या कॉमन निकालेंगे? Two A plus B. Two A plus B देखिए ये जो पूरा एक टर्म है यहाँ पर टू ए प्लस बी आपको मिल रहा है कॉमन और यहाँ पर भी टू ए प्लस बी मिल रहा है। कॉमन मल्टीपल के फॉर्म में ही आप देखेंगे कि क्या मिल रहा है। तो यहाँ पर भी two A plus B multiple के फॉर्म में है। तो टू ए प्लस बी अगर आपने कॉमन निकाल लिया तो यहाँ पर तो सिर्फ टू बी रह जाता है और यहाँ पर माइनस थ्री सी। ठीक है, ओके। चलिए ये अब सेवेंथ प्रॉब्लम आप खुद कर सकते हैं। बताइए क्या कॉमन निकलेगा। देखिए यहाँ पर सिक्स है, यहाँ पर एट है और यहाँ पर टेन है। तो सिक्स, एट और टेन कुछ कॉमन है तीनों में? सही बात है, टू कॉमन है। एक्स वाई, वाई जेड और एक्स जेड यहाँ पर कुछ कॉमन नहीं है। फिर आप देख सकते हैं ये A square plus B square common है, तो A square plus B square common निकाला। अब यहाँ पर क्या बचता है, सिक्स में हमने टू कॉमन निकाल लिया था तो यहाँ पर थ्री बचा, एक्स वाई बचा, A square plus B square common जा चुका है, प्लस यहाँ पर टू आपने कॉमन निकाला है तो फोर वाई जेड और ऐसे ही यहाँ पर फाइव एक्स जेड। तो ये आप लोगों ने देखा कि किस तरह से हम factorisation करते हैं कॉमन फैक्टर्स को निकाल कर। ठीक है, तो यहाँ पर अगर आपको कुछ कॉमन नज़र आ रहा है, ये बाय इंस्पेक्शन आप करेंगे। ठीक है, आपको दिख रहा है कि हाँ हम हर टर्म से कोई टर्म को कॉमन निकाल सकते हैं, कोई एक ऐसा नंबर या कोई एक ऐसा वेरिएबल है जो हर टर्म में प्रेजेंट है तो उसे आप कॉमन निकाल सकते हैं, तो उसे पहले आप कॉमन निकालेंगे। चलिए अब एक अलग तरह के प्रॉब्लम को देखते हैं, factorisation बाय ग्रुपिंग। ठीक है, चलिए factorisation बाय ग्रुपिंग क्या है। अब यहाँ पर अगर हम देखें तो ये सारे के सारे टर्म्स में कोई एक ऐसा नंबर नहीं है जो कॉमन है, तो यहाँ पर कोई एक सिंगल नंबर हम कॉमन नहीं निकाल सकते हैं। लेकिन अगर हम ध्यान से देखें तो ये एक ग्रुप बना सकते हैं, ये एक ग्रुप बना सकते हैं और ये एक ग्रुप बना सकते हैं जिसमें हमें कुछ कॉमन मिल सकता है। जैसे यहाँ पर ये ग्रुप में अगर हम देखें तो वाई स्क्वायर कॉमन निकाल सकते हैं। वाई स्क्वायर कॉमन निकालते ही यहाँ पर वाई माइनस थ्री, यहाँ पर हम देखेंगे ये ग्रुप में आप टू कॉमन निकाल सकते हैं, तो टू कॉमन निकाला तो अगेन यहाँ पर y minus three और यहाँ पर हम x minus x common निकाल सकते हैं तो अगेन y minus three. अच्छा, एक बात यहाँ पर ध्यान देने वाली ये है कि जब मैं कॉमन निकाल रहा हूँ तो मैं इस बात का ध्यान रख रहा हूँ कि मुझे जो दूसरा फैक्टर मिलेगा वो हर जगह सेम मिले। जैसे यहाँ पर y minus three, यहाँ पर y minus three, यहाँ पर। अगर ये लास्ट में मैंने माइनस एक्स की जगह x common निकाला होता तो मुझे सिर्फ minus y plus three x मिलता, जो कि इन सबसे अलग है। तो ऐसा हमें नहीं करना है। अच्छा, ऐसा करने से फ़ायदा क्या होगा कि आप देखिए अब y minus three आपको कॉमन दिख रहा है, तो y minus three common दिख रहा है तो y minus three आप क्या करेंगे, कॉमन निकाल लेंगे। तो y minus three common निकालते ही आपका एक फैक्टर हो गया y minus three, दूसरा फैक्टर हो गया y square plus two minus x. ऐसा हो सकता है कि ये जो आपको दूसरा फैक्टर मिल रहा है इसमें भी आप कुछ कॉमन निकाल सकते हैं, तो अगर ऐसा होगा तो उसे कॉमन निकालना है। फिलहाल इस प्रॉब्लम में ऐसा कुछ नहीं है। चलिए ये सेकंड क्वेश्चन अब आप कोशिश कीजिए, ये भी इंस्पेक्शन से ही करना है। कभी-कभी ऐसा हो सकता है कि आपको कुछ टर्म्स को रीअरेंज करना पड़े, जैसे ए बी आप सेकंड पोजीशन पर लेके आएंगे, ए एक्स आप थर्ड पोजीशन पर लेके जाएंगे, ऐसा हो सकता है, पॉसिबिलिटी है। चलिए यहाँ पर देखते हैं। अब यहाँ पर आ, हमें ऐसा लगता है कि ये दो टर्म को अगर हमने ग्रुप किया और ये दो टर्म को ग्रुप किया तो यहाँ पर हमें ए कॉमन मिल रहा है और ए प्लस एक्स रह जाता है। ऐसे यहाँ पर आप देखिए बी कॉमन निकाल के हम इसी तरह से कर सकते हैं, ए प्लस एक्स रह गया। तो अब आप ए प्लस एक्स को कॉमन कंसिडर करेंगे, ए प्लस एक्स, यहाँ पर ए प्लस एक्स लिख लेते हैं, ए प्लस एक्स, आप कहेंगे कि a plus x now I can take as a common factor, so a plus x एक ब्रैकेट में और ए प्लस बी ये आपका दूसरा। देखिए यहाँ पर ए प्लस एक्स को कॉमन निकाला, यहाँ पर ए प्लस एक्स को कॉमन निकाला, ए प्लस एक्स को कॉमन निकालते ही यहाँ पर सिर्फ ए रह जाएगा और यहाँ पर ए प्लस एक्स को कॉमन निकालते ही आपके पास बी रह जाएगा। तो आपने इसकी जगह ए लिखा है और यहाँ पर आपने बी लिखा है। चलिए तीसरा क्वेश्चन, क्या हम फिर ये दो टर्म को कॉमन ले सकते हैं, ये दो टर्म को हम साथ में ले सकते हैं? तो अगर हम ये दो टर्म को साथ में लें तो प्रॉब्लम होगा कि हमने टू को कॉमन निकाल लिया, ए माइनस बी हो गया और यहाँ पर ए माइनस टू बी हो गया। अच्छा, यहाँ पर भी ए माइनस टू बी हो रहा है, ओके। तो हम ऐसा कर सकते हैं, हम ऐसा कर सकते हैं, हम क्या करेंगे, यहाँ पर टू को कॉमन ले लेंगे तो ये ए माइनस बी और यहाँ पर हम माइनस एक्स को कॉमन ले लेंगे तो ये भी हो जाएगा आपका ए माइनस टू बी।
अच्छा ये ए माइनस बी गलत लिखा मैंने, ये होगा a minus two times b. अब a minus two times b आप यहाँ पर कॉमन निकाल सकते हैं, a माइनस टू बी आपने कॉमन निकाला तो यहाँ पर आपके पास टू रह जाएगा और यहाँ पर x, तो a minus b into two minus x, ये आपका थर्ड। फोर्थ प्रॉब्लम में अगर हम देखें तो यहाँ पर हम थ्री ए स्क्वायर को कॉमन ले लेंगे, तो थ्री ए स्क्वायर को कॉमन लेते ही यहाँ पर हमारे पास टू और यहाँ पर माइनस बी रह जाएगा, टू माइनस बी। हम्म अच्छा, यहाँ पर देखिए टू माइनस बी के लिए हम यहाँ पर c square plus c square common लेंगे, क्योंकि हमें बी माइनस में चाहिए, तो ये माइनस बी है, इसे हम बाद में लिख सकते हैं माइनस बी, और ये टू सी स्क्वायर से सी स्क्वायर कॉमन लिखा तो टू बचा, तो टू माइनस बी देखिए कॉमन। अब यहाँ पर टू माइनस बी आप कॉमन लेंगे और यहाँ पर आपके पास होगा three a square plus c square. चलिए फिफ्थ प्रॉब्लम। अच्छा, फिफ्थ प्रॉब्लम में आप यहाँ पे देखेंगे कि बी माइनस टू एक्स ये हमने एक साथ लिखा हुआ है। अब क्या कॉमन लेंगे कुछ समझ में नहीं आ रहा है, तो इसे हम पहले क्या करेंगे, ओपन कर देते हैं ब्रैकेट, तो ये माइनस बी एक्स हो गया, फिर ये माइनस और माइनस ये प्लस, प्लस ये टू एक्स और ये माइनस टू बी। अब यहाँ पर देखेंगे तो x कॉमन है, x को कॉमन ले लेते हैं, तो x को कॉमन लेते ही यहाँ पर x माइनस बी एक टर्म आ गया और यहाँ पर हम टू को कॉमन ले लेंगे, तो अगेन ये x माइनस बी यहाँ पर हमें मिल जाएगा। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि x माइनस बी एक ब्रैकेट में और x प्लस टू ये दूसरे ब्रैकेट में, ये हमारा factorisation. चलिए सिक्स प्रॉब्लम इसी तरह से आप हर प्रॉब्लम को पॉज करके पहले खुद से कोशिश कीजिए, ठीक है। अगर आप प्रॉब्लम को खुद सॉल्व कर पाएंगे तो ही आप में कॉन्फिडेंस आएगा कि आप प्रॉब्लम को अच्छे से समझ पा रहे हैं और सॉल्व कर पा रहे हैं। A square minus b square times c plus b square minus c square times a. Again यहाँ पर कोई टर्म कॉमन दिख नहीं रहा है, तो पहला काम क्या होगा, पहला हम इसे ओपन कर लेते हैं, a square c minus b square c plus b square a minus c square a. A c square भी लिख सकते थे हम। अब यहाँ पर दो टर्म है ए सी, यहाँ पर भी ए सी है, तो क्या अगर मैं इन्हें साथ में रखूं तो मेरा कुछ काम बन जाएगा? चलिए देखते हैं। A square c minus C square A then minus B square C plus B square A. Okay, ऐसा करने से आप देखेंगे यहाँ पर ए सी हम कॉमन ले सकते हैं। ए सी कॉमन लेते ही यहाँ पर ए माइनस सी ये एक टर्म आ गया। अच्छा, ए माइनस सी चाहिए, यहाँ पर ए माइनस सी चाहिए, तो आप यहाँ पर अगर प्लस बी स्क्वायर को कॉमन ले लें तो यहाँ पर भी आपका ए माइनस सी होगा, ये माइनस सी है, आप बाद में लिख सकते हैं माइनस सी को, और ये ए है, ए लिखा हमने। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि ए सी ए माइनस सी अब हम कॉमन ले सकते हैं, तो ए माइनस सी, यहाँ पर ए माइनस सी को कॉमन लेंगे और ए माइनस सी को कॉमन लेने के बाद यहाँ पर आपके पास A C plus B square ये टर्म रह जाता है। ठीक है, यहाँ पर A C plus B square में कुछ कॉमन निकाला जा सकता है क्या? नहीं निकाला जा सकता, तो इसे हम एज it is रहने देंगे। चलिए एक और क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं हम, इस टाइप का लास्ट क्वेश्चन। ठीक है, तो यहाँ पर अगर हम देखें तो यहाँ पर टू ए कॉमन निकल सकता है, यहाँ पर थ्री बी कॉमन निकल सकता है और यहाँ पर फोर सी कॉमन निकल सकता है। ठीक है, कोशिश करते हैं, देखते हैं कि बिना रीअरेंज किए हम प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाते हैं या नहीं। तो आपने टू ए को कॉमन निकाला, टू ए, टू ए को कॉमन निकालते ही यहाँ पर आपके पास B square C minus one plus यहाँ पर आपने थ्री बी को कॉमन निकाला तो यहाँ पर आपका B square C, three B common निकालते ये B square minus B square C हो जाएगा और यहाँ पर माइनस वन, और यहाँ पर हम माइनस फोर सी को कॉमन निकालेंगे तो ये हो जाएगा B square minus one. Okay, तो देखिए B square C, B square C minus one, ये भी बी स्क्वायर सी है। तो आप देख रहे हैं कि B square C minus one ये एक फैक्टर हम निकाल सकते हैं कॉमन, यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है और यहाँ पर भी है। यहाँ से हमने कॉमन निकाला तो यहाँ पर हमारे पास टू ए, यहाँ से हमने कॉमन निकाला तो थ्री बी और यहाँ से हमने कॉमन निकाला तो माइनस फोर सी। तो ये आपका हो गया factorisation. तो अब तक आप लोगों ने देखा है कि किस तरह से हम यहाँ पर factorisation बाय ग्रुपिंग कर सकते हैं या फिर factorisation by taking common factors कर सकते हैं। अब आपको प्रॉब्लम देखने के बाद ये आपको डिसाइड करना होगा कि किस मेथड से प्रॉब्लम सॉल्व किया जा सकता है। और भी मेथड्स हैं, तो यहाँ पर धीरे-धीरे जैसे हम आगे बढ़ेंगे आपके लिए कॉन्सेप्ट थोड़ा कॉम्प्लेक्स होता जाएगा। तो अगर आप प्रैक्टिस भी कर रहे हैं साथ में तो ये आपके लिए काफ़ी आसान होगा। और अंत में आप हर प्रॉब्लम को अच्छे से समझ पाएँगे, एनालाइज कर पाएँगे और सॉल्व कर पाएँगे। तो चलिए तीसरे टाइप ऑफ प्रॉब्लम की तरफ जाते हैं। तो ये जो हमारा तीसरा टाइप है factorisation of difference of two squares. चलिए यहाँ पर पहले हम डिस्कस करते हैं कि अगर a plus b into a minus b को हम मल्टीप्लाई करें, a plus b into a minus b, ये आपने आइडेंटिटीज़ में पहले भी पढ़ा है, a plus b into a minus b a square minus b square होता है। तो ये आइडेंटिटी है आपने जो आपने याद किया हुआ है। तो हम कह सकते हैं कि अगर हमको कहीं a square minus b square जैसा टर्म दिखता है तो उसे हम a plus b into a minus b लिख सकते हैं। एक और एग्जाम्पल यहाँ डिस्कस कर लेते हैं। जैसे मान लीजिए four x square minus nine y square है। चलिए अब ये जो फोर एक्स स्क्वायर है, ये जो फोर है, फोर टू का स्क्वायर है, तो इसे हम ऐसे भी लिख सकते हैं two x the whole square minus nine y square को हम लिख सकते हैं three y the whole square, और इसे फैक्टराइज करना होगा तो ये हो जाएगा आपका two x plus three y into two x minus three y. तो देखा आपने किस तरह से हम फैक्टराइज कर सकते हैं। चलिए एक और प्रॉब्लम मैं डिस्कस करता हूँ यहाँ पर, जहाँ पर ये परफेक्ट स्क्वायर ना हो, जैसे कि ये कुछ ऐसा हो थ्री पी स्क्वायर या पी पावर फोर ले लीजिए, माइनस सेवन क्यू स्क्वायर ले लीजिए। क्या इसे हम फैक्टराइज कर सकते हैं? तो यहाँ पर आंसर है हाँ कर सकते हैं। कैसे करेंगे? ये जो थ्री है, अगर थ्री आप ध्यान दें तो रूट थ्री का स्क्वायर लिख सकते हैं, तो ये root three p square the whole square लिखा जा सकता है, और सेवन क्यू स्क्वायर को हम root seven q the whole square लिखेंगे। अब यहाँ पर आप देखेंगे root three p square plus root seven q, ये आप एक फैक्टर बना सकते हैं, और इसी तरह से root three p square minus root seven q, ये आपका एक दूसरा फैक्टर होगा। तो देखा आपने कि किस तरह से हम अगर दो टर्म हमको दिए हैं और वो स्क्वायर के फॉर्मेट में है, डिफरेंस होना यहाँ पर ज़रूरी है, अगर डिफरेंस है तो हम उसे फैक्टराइज कर सकते हैं using identity, factorisation of difference of two squares. So दो फैक्टर और दोनों ही स्क्वायर के फॉर्म में होंगे। चलिए तो चलिए अब हम कुछ और प्रॉब्लम डिस्कस करते हैं इसी मेथड पर। जैसे पहला प्रॉब्लम आप देखिए one minus hundred a square. अब ये जो वन है, one can be written as one square also, और ये हंड्रेड जो है तो ये आपने वन स्क्वायर लिखा और ये आपने टेन ए का होल स्क्वायर लिखा।
सो ये आपका यहाँ पर हो जाएगा वन माइनस टेन ए। आप माइनस टर्म को पहले लिखें या बाद में लिखें कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक होगा वन माइनस टेन ए और दूसरा होगा वन प्लस टेन ए। ऐसे ही ये प्रॉब्लम में अगर हम ध्यान दें तो four divide by twenty five को हम टू डिवाइड बाई फाइव का होल स्क्वायर लिखेंगे और ये ट्वेंटी फाइव जो है ये फाइव का स्क्वायर है तो इसे फाइव बी का होल स्क्वायर लिखेंगे। और फिर इसके बाद हम इसे फैक्टराइज कर सकते हैं two divide by five plus five b into two divide by five minus five b. तो इस तरह से ये दो फैक्टर यहाँ पर भी हमने बना लिए। थर्ड क्वेश्चन अगर हम देखें, थर्ड क्वेश्चन यहाँ पर थर्ड क्वेश्चन आप इसको लिख सकते हैं five a minus three b the whole square और ये जो सिक्सटीन है ये फोर बी का होल स्क्वायर है। सो अगेन दो स्क्वायर टर्म्स का डिफरेंस है। सो ये आपका हो जाएगा five a minus three b plus four b एक ब्रैकेट में और दूसरे ब्रैकेट में हम लिखेंगे five a minus three b minus four b. Fourth problem, अब आप वीडियो को पॉज करके खुद लिख सकते हैं, तो यहाँ पर वीडियो को पॉज करके ट्राई कीजिए और फिर बाद में आंसर से मैच कीजिए। तो ये आपका होगा five a minus two b plus two a minus b एक ब्रैकेट में, दूसरे ब्रैकेट में five a minus two b minus two a और ये माइनस का प्लस हो जाएगा प्लस बी। ओके, तो ये हम देखें तो यहाँ पर ये five a plus two a ये हो गया आपका seven a minus two b minus b ये हो गया माइनस थ्री बी। इसी तरह से यहाँ पर five a minus two a ये हो गया आपका three a minus two b plus b ये आपका हो गया माइनस बी। तो ये रहा आंसर। अब यहाँ पर कुछ नंबर्स को हमने इसी तरह से लिखा है, तो ये आप लिख सकते हैं six two divide by three plus two one divide by three, ये एक ब्रैकेट में होगा, और इसी तरह से six two by three plus, अब यहाँ पर था तो यहाँ पर minus two one by three. Okay, ये आपका मिक्स फ्रैक्शन है, इसे आप प्रॉपर फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर सकते हैं। सिक्स थ्री ज़ा eighteen plus two twenty, so twenty divide by three plus three two ज़ा six plus one seven divide by three, और यहाँ पर सिक्स थ्री ज़ा eighteen, eighteen plus two, eighteen plus two twenty, twenty divide by three minus seven divide by three. So this will become twenty divide by three plus seven divide by three, ये हो गया आपका ट्वेंटी थ्री डिवाइड बाई थ्री, और यहाँ पर ट्वेंटी माइनस सेवन ये हो गया आपका थर्टीन डिवाइड बाई थ्री।
तो हमें फैक्टर के फॉर्मेट में रखना है, आगे हम मल्टीप्लाई नहीं करेंगे, यहीं पे छोड़ देंगे। सिक्स अब आप ट्राई कीजिए। ये आप लिख सकते हैं इसे four point five plus one point five into four point five minus one point five. So four point five plus one point five ये हो गया आपका सिक्स और यहाँ पर आपका ये हो गया three. So six into three, ठीक है। तो हमें फैक्टर के फॉर्मेट में लिखना है तो हम मल्टीप्लाई नहीं करेंगे यहाँ पर। अच्छा, ये अभी थोड़ा चैलेंजिंग है क्वेश्चन, ये चैलेंजिंग है क्वेश्चन क्योंकि यहाँ पर आप देखें तो आपको लगता है कि A square minus B square हम लिख सकते हैं, लिख लेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन फिर बाद में ये minus two B minus one का क्या करेंगे। तो आपने अगर ध्यान दिया हो, अगर मैं आपको कहूँ कि b plus one whole square, इसका एक्सपेंशन क्या होता है, क्योंकि आइडेंटिटी आप ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, तो आप बताएँगे कि ये b square plus two b plus one होता है। तो क्या आपको यहाँ पर दिख रहा है b square plus two b plus one? अगर आप माइनस को कॉमन निकाल लें तो मिल जाएगा ये, तो आप उसे इस तरह से लिख सकते हैं। तो ये थोड़ा डिफ़िकल्ट था सोचना कि ऐसा भी कुछ हो सकता है। तो चलिए इसे प्रॉपर फॉर्मेट में लिखते हैं। ए स्क्वायर माइनस ब्रैकेट में आप लिखेंगे b square plus two b plus one और फिर इसके नेक्स्ट स्टेप में आप लिखेंगे ए स्क्वायर माइनस, ना ये जो तीन टर्म है इसे हम लिख सकते हैं b plus one the whole square. तो ये हो गया आपका a minus b minus one और a माइनस माइनस के बाद यहाँ पर प्लस ले सकते हैं a plus b plus one. तो जब मैं सब्ट्रैक्ट कर रहा हूँ तो ये प्लस बी माइनस बी हो जाएगा और ये प्लस वन माइनस वन हो जाएगा। तो ये आपका फैक्टर। चलिए इसी तरह से आपको यहाँ पर सोचना है, दिमाग लगाना है, सोचिए और बताइए। पॉज करके वीडियो आप सोच सकते हैं, फिर बाद में हम सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर ये जो तीन टर्म हैं, ये अगर आप ध्यान से देखें तो ये x plus three का होल स्क्वायर है, ठीक है, x square plus two into x into three that is six x plus three square nine और माइनस ये आपका टू वाई का होल स्क्वायर है। सो ये आपका हो गया x plus three minus two y और दूसरे ब्रैकेट में हो गया ये आपका x plus three plus two y. तो ये आपका तीसरा टाइप है जहाँ पर आप फैक्टराइज करेंगे जब आपको दो स्क्वायर के डिफरेंस मिल रहे हैं। तो आज के लेक्चर में बस इतना ही। यहाँ पर हमने सीखा कि factorisation क्या है और तीन तरह के factorisation हमने देखे, जिसमें पहला था कि हमें कोई एक कॉमन फैक्टर मिलता है हर टर्म में तो हम उसे कॉमन निकाल लेते हैं।
दूसरे टाइप में हमने देखा कि हम ग्रुपिंग करके फैक्टराइज कर सकते हैं। तो ऐसे हमको दो दो के ग्रुप या तीन तीन के ग्रुप मिलेंगे, जिसमें से हम कुछ एलिमेंट को कॉमन निकालेंगे और धीरे धीरे हम देखेंगे कि हमारा जो एक्सप्रेशन है वो पूरी तरह से फैक्टराइज हो जाता है। और तीसरा टाइप हमने देखा, जब हमें दो टर्म के स्क्वायर का डिफरेंस दिया हो तो उस केस में हम आइडेंटिटी यूज़ करते हैं a plus b into a minus b for a square minus b square. इसके लिए ऐसी आइडेंटिटी यूज़ करके हम फैक्टराइज कर लेते हैं। तो मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको ये तीनों ही तरीके पसंद समझ में आए हैं। नेक्स्ट लेक्चर में हम कुछ और मेथड्स पे बात करेंगे। Thank you.